Hello friends, my name is Ranjit और आप देख रहे हैं Ranjit Digital Marketing Expert YouTube Channel और आज की वीडियो में आप जानेंगे कि आप अपने mobile phone के जरिये जी हाँ अगर आपके पास ऐसा mobile phone है तो आप घर वैठे part time में पैसे कमा सकते हैं वो भी आपको बताओं Facebook के जरिये जी हाँ तो आप में से बहुत लोगों को ये तो पता होगा कि भाई Facebook से पैसा कैसे कमाया जा सकता है बहुत लोगों को पता होगा बहुत लोगों को नहीं पता होगा तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये mobile आपको कमा के दे सकता है part time में side income के जरिये भी आप मान सकते हो और आप कमा सकते हो महीने का 20 से लेके 30,000 रुपए स्टार्टिंग में और उसके साथ-साथ जैसे आप मेहनत करोगे वैसा कमाऊगे तो जितना आप input दोगे उतना आपको output मिलेगा तो it's all depend ये मैं आपको बताऊँ तो ये कुवा है और जितना मर्जी उस कुवे से आप पैसे निकाल सकते हो ऐसा है तो Facebook ऐसा ही है लाखो लोग यहां से पैसे अन कर रहे हैं आपको मैं तरीका बताने जा रहा हूँ तो तीन जरिये हैं Facebook से पैसे कमाने के पहला कौन सा जरिया है वो है इन स्ट्रीम एड्स क्या होता है इसके बारे में आपको इस वीडियो में डिटेल में बताऊँगा वो भी लाईव जी हाँ लाईव बताऊँगा क्या होता है कैसे होता है और आप कैसे अगर आप एक बिगनर हैं और आपको A, B, C, D, B नहीं पता कि फेस्बुक से कैसे पैसे कमाते हैं तो इस वीडियो में आप पूरा डिटेल में जानेंगे डिटेल्ड वीडियो है और बिगनर हो चाहें आपको भले ही आपके फेस्बुक पेज चलाते हो लेकिन आपको जो चीज इस वीडियो में बताने वाला हो न वो आपने कहीं देखा नहीं होगा ये मेरा दावा है और इस वीडियो को आप कम्पलीट देखेंगे तो पता चलेगा मैं क्या बता रहा हूँ तो पहला जो तरीका होता है वो है इन स्टीम एड्स के जरिए जो दूसरा तरीका होता है वो है ब्रांट कोलैप्स मैनेजर के जरिए ब्रांट कोलैप्स मैनेजर के जरिए क्या होता है कैसे आप उस पर पैसे कमाएंगे उसके उपर भी डिटेल में बात करेंगे और जो तीसरा पैसा कमाने का जर्या है फेस्बुक से वो है fan subscription जी हां जो आपके fan होते है ना वो fan जैसे सारुक खान के fan या फिर सल्मान खान के और बहुत सारे जो आप देखते होंगे फेस्बुक पे लोग live आते हैं कोई राजनीती की बात करता है कोई किसी के अपना मुद् से तरीके हैं आप कैसे कमाएंगे और अगर आप सोच रहें कि एक चीज मैं आपको इस्टार्टिंग में ही बता देता हूँ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फेस्बुक से पैसे कमानी के लिए आपको चाहिए एक फेस्बुक का पेज जी हां अब आप कन्फूज हो होंगे कि फेस्बुक तो हम भी चलाते हैं लेकिन फेस्बुक जो आप चलाते हो यानि अगर आपने नॉर्मली एक फेस्बुक पे जाके एक आउंट बनाया होगा और आप दोस्तों से चैट कर रहे होंगे या फिर अपने जो भी आपके दोस फ्रेंड्स रिस्तेदार है तो प्रोफाइल पेज है तो उसमें आपको एक बिजनस पेज बनाना होता है और आपको क्या जानना है कि अपना जो आप प्रोफाइल पेज है उसको भी आप कर सकते हो एक पेज में जी हां एक पेज फेस्बुक के पेज आप कर सकते हो और अगर आपको ये भी नहीं पत पैसे आप पैसा कमाएंगे तो अगर आप Facebook पैस नहीं बनाना जानते हैं तो description box में link मिल जाएगा या फिर आप मेरे Facebook पैज पे जा सकते हैं और वीडियो देख सकते हैं बहुत ही easy तरीके से तो यहां तक I hope समझ गए होंगे कि Facebook से पैसा कमाने के लिए आपका profile पैज नहीं चा यह बात हो गई कमाने के क्या तरीके हैं Facebook से तीन तरीके हैं वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं दस भी तरीके बता सकता हूँ लेकिन Facebook से genuine पैसे कमाने के तीन तरीके हैं वैसे आप चाहों तो affiliate से भी कमा सकते हो बहुत सारे तरीके हैं लेकिन इस वीडियो में जो genuine Facebook अपने हि फेस्बुक पेज पर गोंशड़ा करता है कि अगर हमारे साथ कोई जूड़ता है तो इन तीन तरीकों से हमारे साथ पैसे कमा सकता है मैं आपको अपने लैप्टोप की स्क्रीन पर ले चलता हूँ और आपको लाइव दिखाने और बताने और समझाने की कोशिस करता हूँ तो चलिए ये बात लाइव भी करें तो जादा अच्छा है और आपको भी जादा अच्छे से समझ आएगा तो चलिए मैं लेके चलता हूँ अपने लैप्टोप स्क्रीन पर लाइव आपको बताने और समझाने की कोशिस करता हूँ चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूँ ये वीडियो थोड़ी से लंबी हो सकती है तो आप देखिए लेकिन ये वीडियो आपके बहुत काम के और बहुत अच्छी होने वाली है तो चलिए सबसे पहले मैं बता जिता हूँ क्या होता है तो देखे ये होता है पेज जैसे मैंने एक profile पेज बनाया तो ये होता है जैसे आपने गया तो ये मेरी personal ID है देख रहे होंगे तो यहाँ पे मैं अपनी pictures डालता रहता हूँ तो ये मेरी क्या है ये normal page है मेरा यानि ये facebook का page है जो आपके सामने दिख रहा है अब बात करते हैं कि अगर हमें अपना page बनाना पड़ेगा तो कैसे बनाना है उसके उपर मैंने video डाली है आप मेरे facebook page पे जाके अभी देख सकते हैं अभी upload करी है तो यहाँ पर देख रहे हैं कि या तो यहाँ पर click कर सकते हैं तो अगर आपने page बनाया हो तो यहाँ पर आपके pages दिखते हैं या फिर यहाँ पर create page कर सकते हैं कैसे बनाते हैं page again मैंने बताया हुआ है आप जाके देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा अभी हम बात करते हैं यह मेरा पेज है इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो सबसे पहले हम पेज पे आ गए अब देखें जैसी पेज पे आते हैं अब तो आपको क्या मिलता है पेज, इंबोक्स, मैनेज, जोब्स, नोटिफिकेशन, इंसाइट और आपको पब्लिसिंग टूल्स और यहाँ पे मोर तो अगर आपके पेज पे ये वाला ओप्शन ना आ रहा होगा पब्लिसिंग टूल्स तो आपको मोर पे क्लिक करना है और मोर के अंदर आ जाएगा तो मेरे में यहाँ पे आ रहा है तो मैं already यहाँ पे क्लिक करता हूँ ठीक है यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखें मेरे सामने क्या आता है इस तरीके का dashboard open हो जाता है ठीक है आप देखेंगे इस तरीके का open हो जाता है जहाँ पे आपकी जो video library है यहाँ पे दिखती है अगर आपने video डाल रखी होगी तो तो यहाँ पे मैंने आज ही अभी जा ली है 24 जन्वरी है तो यह video मैंने डाली है तो यहाँ पे देखेंगे videos और stories और यह सब है तो tools में आपको जाना है और tools में जाके आपके देखेंगे creator studio आपको लिखा होगा जैसे YouTube में creator studio होता है वैसे यहाँ पे creator studio का page है अब यहाँ पे आ गया creator studio में अब देखेंगे यहाँ पे चाहो तो Instagram भी Facebook का है और Facebook तो ही Facebook का तो ऐसा है WhatsApp भी Facebook का ही है तो यहाँ पे देखेंगे आपको home, content library, insights और inbox और monetization जी हाँ monetization याँ अब आपको क्या करना है अपने Facebook page से आपको पैसा कमाना है तो आपको monetization पे click करना है अब जैसी आप monetization पे click करोगे तो अगर आपने जितने भी page बना रखे होंगे वो page आपको इस तरीके से दिखेंगे यहाँ पे ठीक है जैसे ही हमें SEO Services है, रंजीट Digital Marketing है और रंजीट Digital Marketing Export YouTube Channel है तो मेरे तीन है तो यहाँ पे मैं click करता हूँ इस वाले पे और भी मेरे हैं page तो यहाँ पे click करता हूँ तो सबसे पहले आपको characteria क्या है जैसे आप YouTube करना चाहते हैं, तो YouTube में क्या होता है कि सबसे पहले आपको 1000 subscriber और 4000 घंटे का watch time complete होना चाहिए तब जाके आपका channel review होता है, यहाँ पे क्या है देखेंगे आप, यहाँ पे ऐसा है कि अगर आप यहाँ पे आते हैं तो सबसे पहले तो देखेंगे यहाँ पे followers तो minimum आपके 1000 followers होने चाहिए, तो आप किसके लिए eligible होते हो, brand collab manager के लिए, क्या होता है अभी थोड़े दिर बात बथाता हूँ मैं तो सबसे पहले आपके क्या होने चाहिए, 1000 followers तो कम से कम होने चाहिए और 10,000 followers होने चाहिए अगर आप अपनी वीडियो पे ads देना चाहते हो अगर आप आज कल जो भी आप Facebook में देख रहे हो, तो Facebook की जो भी वीडियो जाती है, उसके नीचे या बीच मीड रोल में ads आती है तो अगर उस टाइप का ad आपको अपनी वीडियो में देना है, तो कम से कम आपके page पे 10,000 followers होने चाहिए अब बात करतें engagement की, आपके last, last का मतलब आज से लेके, no matter आपने page एक साल से बना है, दो साल से बना है, पांच साल से बना है, उसका कोई दिक्कत नहीं है आज से लेके last 60 days, यानि जो आज है और पिछले दिन का count करना और कुछ भी नहीं उस दिन में आपके 15,000 post पे engagement होनी चाहिए, आप कोई लोग confused हैंगे, रंजीत भाई, engagement क्या होता है तो मैं यहां आपको एक वीडियो के जरीए ही बता देता हूँ, बहुत ही easy है, समझने के लिए ठीक है, engagements क्या होता है, engagements वो चीज होती है कि अगर आपकी वीडियो पे कोई आ रहा है तो क्या like कर रहा है, comment कर रहा है, क्या कर रहा है, उसको कहते है engagements जी हां, तो 15,000 engagements कोई बड़ी बात नहीं, अगर views आते हैं तो देखेंगे, जैसे मैंने अभी यह वीडियो डाली है, तो minutes viewed कितने है, 77 minutes है टोटल इस वीडियो पे views आ है, ऐसे 12 लोग हैं, जिन्होंने एक मिनट से जादा इस वीडियो को देखी है 10 second, सिरिफ 10 second देखने वाले 42 लोग हैं, और 3 second देखने वाले सिरिफ 85 लोग हैं अब 3 second कौन वाले लोग हो सकते हैं, जो swipe up करते हैं और उनके वीडियो दिख जाती है, आलक कर देते हैं और एक मिनट वाले हैं लोग, जो 12 लोग ऐसे हैं, जिन्होंने एक मिनट देखा है, इसका भी बहुत महत्तो है, अभी मैं आपको बता दूँगा तो यहाँ पर देख रहे होंगे, नीचे आएंगे, तो this video is used to one post, तो यहाँ पर देखेंगे, unique और यहाँ पर देखेंगे, post engagements, यानी 13 है तो इसी को कहते हैं, आपकी वीडियो पर कोई आखे, like कर रहा है, comment कर रहा है, उसको कहते हैं, engagements ठीक है, तो आप समझ गए होंगे, यह क्या होता है, तो यह हमारी बात यहाँ पर हो गई, ठीक है, engagements आप समझ गए, अब यह दिखा हुआ है, कि make engaging content आप यहाँ पर देखेंगे, in the, again, last 60 days का है, कि you needed 1,80,000, यानी 1,80,000, अगर आप मालो, 60 दिन में, मालो, अगर आपके Facebook वीडियो जो चलती है, सपोस करो, आपने 60 दिन में 60 वीडियो अपलोड करी, तो टोटल उसका वर्ष टाइम मिलाके, जैसे यह इसका वर्ष टाइम कि डाली है, उसका टोटल वर्ष टाइम कितना होना चीए, 1,80,000 मिनट, यानी अगर मैं घंटे में कहूं, तो वो होता है, 3,000 घंटे, जी हाँ, 3,000 घंटे, YouTube आपको 4,000 देता है, घंटे कम्पलीट करने का टाइम 1 साल, और Facebook स्रिप दे रहा है कितना, 2 महीन है, तो थोड़ी स असान है, कईयों के लिए बहुत मुस्किल है, जैसे हम जैसे लोग है, जो टिटोरियल्स मनाते हैं, तो मुस्किल है, और बहुत लोग जो न्यूज रिपोर्टिंग करते हैं, या इधर उधर की खवरे बनाके, वीडियो बनाके दिखाते हैं, साइध उनके लिए असान है, तो ये चीजे हैं, अब लाश जो बचता है 1 minute view for, अब देखो, अगर आप कोई वीडियो डालोगे, तो जो जिस वीडियो आप डाल रहे हो, कम से कम उस वीडियो की जो length है, वो होनी चाहिए कितनी, कम से कम 3 मिनट होनी चाहिए, जो आप वीडियो अपलोड कर रहे हो, उसका 1 minute count किया जाएगा, जैसे suppose करो, कि मैंने एक वीडियो डाली, कितनी, ये है 10 minute की वीडियो, ठीक है, 10 minute, 42 second की वीडियो है, और जो लोग देखने वाले हैं, एक मिनट, जिसने, एक मिनट से ज़्यादा, जिन लोगों ने देखा है, वो 12 लोग हैं, तो ऐसे आपको कितने लोग 55 second देखेगा, उसकी value नहीं मानी जाएगी, लेकिन यहाँ पर वो count होगा, जो 1,80,000 मिनट है, वहाँ पर count होगा, लेकिन 30,000 ऐसे लोग होने चाहिए, आपके channel पे, जो कि कम से कम, एक मिनट उस वीडियो को देख रहे हो, अब यहाँ पर एक चीज और होती है, कि meet policy guidelines, तो इसकी कोई दिक्कत नहीं है, policy issues पे जाके, अगर आपने सही वीडियो जा ली है, तो request another review कर सकते हैं, और आपका monetization enable हो जाता है, तो इतना सा process है, अब जो तीन तरीके में बता रहा था, वो क्या है, तो सबसे पहले अगर आप कोई वीडियो अप्लोड करते हैं, फेस्ब ads होते हैं, जो वीडियो चनले के पहले ads आजाएंगी, या फिर mid roll, यानि बीच में वीडियो के बीच में ads आएंगी, या फिर image ads, जो वीडियो देख रहे हो, उसके नीचे ज़स्ट एक image ads आजाएगी, उसी को कहते हैं, तो अगर इन तीन तरकी की ad देना चाहते हो वीडिय तो कम से कम आपके जो facebook page पे 10,000 followers होने चाहिए, और जो मैंने बताये कि कम से कम 30,000 ऐसे लोग होने चाहिए, जो कि आपका last 60 days गया है, उस पे 1 minute का views हो, तो आप अपनी videos पे ads दे सकते हैं, अब brand collab manager क्या होता है, यहाँ पे facebook ने बहुत अच्छा किया है, brand collab manager, उसके लिए qualify कर करते हो, यह category बना के रखता है, कि अगर किसी advertisement बड़ी company है, या फिर कोई brand से, वो आप से अगर promotion कराना चाहता है, तो directly करवा सकता है, ठीक है, तो इसके लिए brand collab manager है, ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या चाहिए, 1000 followers चाहिए, और वही 15,000 post engagement चाहिए, या फिर दोनों में से view चाहिए, या फिर वो चाहिए, तो यह तो, जब यह category आप पूरा कर लोगे, तो यह भी ultimately हो जाएगा, तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, बस original photo and video content for creators और यह सब है, तो basically यह क्या है, अगर मैं इस पे learn more पे आप जाओगे, अगर आपको और जानना इसके बारे में, तो learn more पे click करोगे, तो आपको उसके बारे में यह पूरी detail में बताया हुआ, इन्होंने on money brand collaboration, और यह सब पूरा दिखा हुआ है, देख रहे हैं आप, तो इसके उपर जाके आप detail में पढ़ सकते हैं, और I hope यह वीडियो बहुत लंबी होती जा रही है, आप लो fan subscription है, यहाँ पर क्या करता है, currently invite only है, तो यहाँ पर क्या है, creator and brands with a large active following, जिसके बहुत जादा, जैसे millions में जिसके fans हैं, वो उनको support कर सकते हैं, ठीक है, उनको क्या मिलेगा, एक चीज मिलेगी उनको, क्या बोलते हैं, add, मतलब call to action का एक button मिलेगा, कुछ इस तरीके का मैं द dollar आप उनको दे सकते हैं, आप देखे रहें, यहाँ पर 4.99 dollar ऐजे support कर सकते हैं, जैसे facebook पे भी subscription है, वो आप वो super chat दे सकते हैं, game लो केलते हैं, same वो ऐसे ही है, तो यहाँ पर 3 तरीके आई, hope मैंने समझा दी होंगे, आपको, कि यह 3 तरीके हैं, और क्या केरिटेरिया है, यह सब है, ठीक है, तो यह सब सारी चीजे हैं आपको, और यहाँ पर पूरा उसके बारे में लिखा हुआ है, कि policy क्या है, और अगर आपको फिर भी समझ नहीं आए, तो start learning पे click करेंगे, make money से related, और यहाँ आपको पूरा दिया हुआ है, कि आपको fan subscription, branded content, और यह सब क्या हो होता है, इसके बारे में भी आपको यहाँ पर बताय हुआ है, और यहाँ पर पूरा है, देख रहे हैं, आप यहाँ पर पूरा सीख सकते हैं, अगर मैं दूसरे click करूँ आपको, यहाँ पर देखो, check the post book, यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर पूरा partner monetization क्या है, ठीक है, यह क अची तरीके से इन्होंने समझाय हुआ है, ठीक है, अब थोड़ी बहुत यह भी होनी चाहिए, कि आप वीडियो एडिटिंग आपको आना चाहिए, ठीक है, जैसे माल लो यह वीडियो मैंने, तो आप देख रहे हैं, तो आप यह सारी चीजे हैं, तो अब यह भी अगर आ आनना है, यह तो मैंने बताई दिया है, फेस्बुक का पेज आप बनाना सीखी गए हैं, कि फेस्बुक का पेज कैसे बनाया जाता है, तो आप जो मैंने आपको चीजे बताई हैं, आपको पूरा समझ में आया होगा, सबसे पहले आपको अपना फेस्बुक का पेज बनाना सकते हो और कैसे वीडियो अपलोड करते हैं और कैसे वीडियो एडिट करते हैं अगर उस पे वीडियो चाहते हो तो कमेंट वोक्स में लिखिए इस वीडियो को लाइक कीजिए जाज जाज़ा सेयर कीजिए तो मैं उस पे भी एक वीडियो जरूर आपको बना के दे दूँग अभी के लिए मैं आपसे लेना चाहूंगा विदा और मिलता हूं कि एक ऐसे ही नई वीडियो में जिसमा आपका फायदा हो तो आपका फायदा हो आप लोग को का फायदा उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा इस वीडियो को आपको शेयर करना पड़ेगा शेर कहां कर सकते हैं फेस्बूक पे आप कर सकते हैं ट्विटर पे कर सकते हैं लिंक्डिन पे कर सकते हैं वोट्शूप पे शेर कर सकते हैं अब शेर करने होगा क्या देखो आप दूसरों का भला करो हो सकता है कि कोई अच्छा गाना बजाता हो हो सकता है कोई अच्छा लोग देखेंगे तो क्या होगा उनको Facebook पे भी followers बढ़ेंगे और ads जो हैं उस पे चला सकते हैं और बहुत अच्छी खासी Facebook के जरीए पैसा कमा सकते हैं तो I hope इस वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपको इस वीडियो को क्या करना है शेर करना है क्योंकि आप दूसरों का भला करोगे लाब देखते हो न लाब तो अगर आप दूसरों का भला करोगे तो भला का उल्टा लाब होता है तो मैं हर वीडियो में कहता हूँ आपने तो दूसरे के भलाई करेंगे तो ultimately आपका लाब जरूर होगा तो करना है इस वीडियो को शेर करना है फैला दो जहां पर भी फैला सकते हो आई होप ही वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए आप मारे चैनल को कर लीजिए तो क्या बोला है थोड़ा बहुत लिख के बताईए ताकि मेरे को पता चले कि आप बहुत आपके सेखने की लगान है और आप बहुत आगे बढ़ने वाले हैं थैंक्यू सो मच पूर आचिंग एड़ बाबाए